सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। नमस्कार, स्वागत है आपके जाने से पहचाने से YouTube Channel बोले तो EXAM COACH पर। और आशा है, विश्वास है आप होंगे स्वस्थ, आप होंगे मस्त और होंगे आप व्यस्त। तो चलते हैं उसी व्यस्तता को और थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए आपको उस श्रृंखला से जोड़ते हैं जिस श्रृंखला को आप आगे बढ़ा रहे हो, तो कहते हैं वही संधि वाली श्रृंखला। संधि की श्रृंखलाओं में हमने स्वर संधि के अंतर्गत आपने दीर्घ संधि पढ़ लिया है, गुण संधि पढ़ लिया, तो चलते हैं लगे हाथ आपकी अगली संधि भी पढ़ लेते हैं। नाम है जिसका क्या क्या क्या, बोले तो बोले तो वृद्धि संधि। कौन सी संधि? वृद्धि संधि। बोले बोले कौन संधि? तो बोले तो वृद्धि संधि नाम है। आई बात गई समझ में भाई साहब, समझे कि ना समझे? वृद्धि संधि। जब कोई संधि होती है तो आप कभी जब क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि वृद्धि संधि करने वाला सूत्र कौन सा होता है, तो वृद्धि संधि करने वाला सूत्र कौन सा होता है, तो आप यही तो कहोगे। क्या कहोगे, क्या बोलोगे? बोलो बोलो बोलो, और जरा मुंह को खोलो कुछ तो बोलो, तो कहोगे वृद्धि रेचि ही। बोलो बोलो क्या? वृद्धि रेचि ही। क्या क्या क्या? वृद्धि रेचि, वृद्धि रेचि। ये क्या है? वृद्धि रेचि कौन क्या करता है? तो ये वृद्धि संधि करता है। वृद्धि संधि करने वाला सूत्र वृद्धि रेचि। वृद्धि रेचि क्या करता है? तो वृद्धि संधि करता है। आई बात समझ में? चलते हैं, इसका मतलब समझ लेते हैं। ये संधि हमको क्या बता रहा है, ये क्या नियम बता रही है कि कहां पर हम कैसी कौन सी संधि करेंगे। पहला इसमें जो शब्द लिखा है वो क्या है? एक है वृद्धि। क्या शब्द है जी? वृद्धि मतलब वृद्धि संधि। वृद्धि का मतलब तो आप जानते हो, आपने वृद्धि संज्ञा पढ़ी होगी, मैंने पढ़ाया है, मैंने बताया है। वृद्धि संज्ञा क्या होती है? वृद्ध्यादैच। और वृद्धिरादैच में क्या आता है? तीन वर्ण आते हैं। कौन कौन से आते हैं? दीर्घ आ आता है, ऐ आता है और औ आता है। आ, ऐ, औ, ये सब क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं आपके वृद्धि संज्ञक वर्ण, या यूं कह लो उसको किस नाम से जानते हैं? वृद्धि नाम से जानते हैं। तो यहां वृद्धि से और क्या मतलब होगा? वृद्धि से मतलब होगा दीर्घ आ, ऐ और औ। ठीक, चलिए कोई बात नहीं। अब आगे क्या लिखा है? एचि ही। क्या लिखा है? एक पद इसमें क्या है? एचि ही। एचि से क्या तात्पर्य होगा? एच प्रत्याहार। क्या तात्पर्य है एच से? एच का मतलब होता है एच प्रत्याहार। और एच प्रत्याहार में वर्ण कौन से आते हैं? तो कहते हैं ए, ओ, ऐ, औ, यही आते हैं कि नहीं आते हैं? बताओ बताओ बताओ। ये सारे वर्ण आते हैं एच प्रत्याहार में। अब यहाँ पर अगर हम देखें, मैंने आपको शुरुआत में ही बताया, जब मैं संधियों की शुरुआत किया था, पहली वाली क्लास, संधि वाली क्लास, वहाँ पे मैंने आपको बताया था जब संधि को समझना हो तो आप कैसे समझोगे, तो आप कहते हो एक पूर्व वर्ण होता है, एक परवर्ण होता है, एक संधि वर्ण होता है। जब ये तीनों होते हैं तब कहीं जाके आपकी संधि होती है भाई साहब। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पर, अब इस सूत्र में हमको पूर्वर्ण का क्या होता है, परवर्ण क्या होता है, संधि वर्ण क्या होता है, ये आपके सूत्र बताता है। लेकिन सूत्र में वृद्धि मतलब ये आपको आदेश वर्ण प्राप्त है, संधि वर्ण दिया गया है, एच ही लिखा है, एच एच में एच प्रत्याहार हमको परवर्ण प्राप्त है, मतलब बाद वाला वर्ण प्राप्त है। अब इस सूत्र में केवल हमको संधि वर्ण मिला और परवर्ण मिला, लेकिन पूर्व वर्ण अभी तक हमको नहीं मिला है कि पूर्व वर्ण में क्या आए। समझ में आया हमको क्या क्या मिल गया है? हमको मिल गया है पूर्व वर्ण नहीं मिला है, हमको मिला है परवर्ण मिला है और संधि वर्ण मिल गया है। चलो, इतनी चीजें हमको इस सूत्र में प्राप्त हैं, इतनी चीजें हमको इस सूत्र में प्राप्त हैं। परवर्ण में क्या होना चाहिए, तो इन्होंने कहा एच ही, बोले तो एच प्रत्याहार हो, ए हो, ओ हो, ऐ हो या फिर औ हो। समझ में आया? उसके बाद कह रहे हैं आदेश वर्ण प्राप्त है, संधि वर्ण प्राप्त है, आ ऐ औ, मतलब इन तीनों में से ये तीनों वर्ण ही आज मैंने शुरू में बताया, जब गुण संधि तो गुण आदेश होता है, वृद्धि संधि तो वृद्धि आदेश होगा, यण संधि तो यण आदेश होगा, दीर्घ संधि तो दीर्घ आदेश होगा। तो यहाँ आदेश वर्ण में या तो आ आएगा या तो ऐ आएगा या तो औ आएगा, और ये तब क्लियर करके यहाँ पे लिखा जाएगा जब हमको पूर्वर्ण प्राप्त हो जाएगा। अब पूर्व वर्ण मैंने बताया यहाँ संधियों में, जैसे किसी संधि में तीनों चीजें नहीं प्राप्त हैं तो जो एक आध चीज बचती है उसके जो पहले सूत्रों में कही गई होती है वहीं सुधार ले लेते हैं। आपने देखा था पिछली वीडियो में वृद्धि संधि के पहले हम लोगों ने गुण संधि के बारे में पढ़ा था, और गुण सं, गुण संधि का जो सूत्र था वो कौन सा था? आद गुण था। क्या जी था? आद गुण था। आद से क्या तात्पर्य था? आत। आत का तात्पर्य क्या था? दीर्घ आ, यही बताया था मैंने। तो पूर्व में उसी आत की आद गुण से आत की अनुवृत्ति ले लेते हैं, इसी आत को उधार ले लेते हैं। कहां से? गुण संधि से। और आत से का मतलब क्या होता है? दीर्घ आ, और चाहे दीर्घ आ कहो चाहे ह्रस्व आ कहो। समझ में आया? तब हमको यहां से उधार लेके पूर्वर्ण भी लिख लेते हैं, आ या फिर आ। ये सब किसके साथ आए? इन सब चीजों के साथ मिले तब तब आदेश वर्ण क्या हो जाएगा? जब आया आ के बाद ए आएगा तो आय आदेश हो जाएगा, आया आ के बाद ओ आएगा तो औ आदेश हो जाएगा, है? और अगर आया के बाद आए आए तब भी आए ही आदेश होगा, आया आ के बाद औ आए तब भी औ आदेश हो जाएगा। समझ में आया? कहें ई वाला काहे नहीं लिखे? भाई साहब, ये वाला जो दीर्घ आ बच जा रहा है, ये अपवाद वाले सूत्रों में आएगा, हम वहाँ बताएँगे अभी, क्योंकि लेकिन जो आदेश वर्ण है, जो संधि वर्ण है, वो वृद्धि ही तो है, आय भी है, वृद्धि संज्ञक वर्ण है, और भी वृद्धि संज्ञक वर्ण है, तो इसलिए वृद्धि संज्ञक वर्ण आदेश हो जाता है। ऐसे ना समझना चाहे तो ऐसे समझ लीजिए। बोले बोले तो कैसे समझ लीजिए भाई साहब, आप चाहें तो ऐसे भी समझ सकते हैं। जब क्या हो, आ या फिर आ के बाद, अगर आप परिभाषा लिखना चाहें, यदि ह्रस्व या दीर्घ आ के बाद क्या आए, ए ओ ऐ औ ऐ, ये सब क्या है? ये है आत, मतलब आत के बाद क्या आए, एच आए, एच का मतलब ये, आत का मतलब ये, समझ में आया? तब क्या होगा, जब यही आया आ किससे मिलेगा भैया, जब यही आया आ अगर प्राप्त होगा, मिलेगा किससे, आया आ जब मिलेगा किससे, ए से, किससे मिलेगा, ए से मिलेगा, तब क्या होगा, तब यहाँ पे क्या बनेगा, तब यहाँ पे अ आदेश होगा, क्या बनेगा, क्या बनेगा, अ बनेगा। अब जब यही आया आ किससे मिलेगा, ओ से मिलेगा, तब क्या बनेगा, ओ औ बन जाएगा। ठीक है, समझ में आया, आया कि नहीं आया? और जब यही आया आ आपके ऐसे मिलेगा तब क्या बनेगा, तब भी अ आदेश हो जाएगा। क्या आदेश हो जाएगा, तब भी अ ही आदेश होगा। और जब यही आपका पुनः आया आ आपके औ से मिलेगा तब भी क्या आदेश हो जाएगा, तब भी आपका आदेश वर्ण जो हो जाएगा वो औ हो जाएगा। ठीक है, ये तालिका समझ लो, या जो पीछे वाली तालिका है इसको समझ लो, पूर्वर्ण परवर्ण संधिवर्ण के संदर्भ में, या फिर जो मैं बताया अभी ये चीज समझ लो। इतना अगर समझ गए तो आपको भैया क्या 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 बिल्कुल आपकी वृद्धि संधि एकदम बहुत ही अच्छा होगी। यही नियम है, यही सरकार है, यही सूत्र है। अगर यही नियम है कि ऐसे इससे ये मिला तो ये, इससे ये मिला तो ये, समझ गए? ये आपका पूर्वर्ण है, ये परवर्ण है, और ये जो नीचे लिखे गए ये सारे आपके संधिवर्ण है। अगर ऐसा कहीं बना तो वहाँ पर संधि कौन सी हो रही है भैया? ये सब का है, इशारा है भैया वृद्धि संधि। कौन सी संधि?
वृद्धि संधि। कौन सी संधि बोले तो? वृद्धि संधि है। अस्तु, कोपी समस्या तो नास्ति। समझ में आया? आगे चलें। अब उदाहरण के माध्यम से देख लेते हैं। परिभाषा मैंने बता ही दिया, यदि आया आ के बाद ए, ओ, आई, ओ या एच प्रत्याहार का कोई वर्ण आए तो क्रमशः आ के स्थान, अब यहाँ पे लेकिन आया आ और ए के स्थान पर आए, आ और ओ के स्थान पर औ, आया आई के स्थान पर आए, आया औ के स्थान पर दोनों पूर्वर्ण और परवर्ण के स्थान पर क्या आदेश हो जाएगा? ए, ओ, आई आई और औ आदेश हो जाता है। समझ में आया? उदाहरण के माध्यम से देख लो। जैसे कहते हैं, क्या कहते हैं? उदाहरण देख लो। ना धन एवं, जैसे कहते हैं का, ना धन एवं, क्या बोलते हैं? ना धन एवं। अब ना धन एवं क्या है? अब कुछ नहीं करना है, आपको नियम पता है वृद्धि संधि का कि पूर्व में आया आ आना चाहिए और परवर्ण में क्या आना चाहिए? ए, ओ, आई, ओ, इन चारों में से कोनो आ जाए तो चलते हैं, ढूंढते हैं पूर्व परवर्ण। अब यहाँ पे न में क्या है? न पे क्या है भैया? न पे आप यही कह सकते हो क्या? ना को आप ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। इधर एवं है, क्या है जी? एवं है। अब इधर पूर्वर्ण क्या हुआ आपका? आ है। परवर्ण क्या है? अ है। अब जब आ के बाद ए आता है तो आपने आ के बाद ए आएगा तो क्या बनता है? देखो देखो देखो, जब आ जो है ए से मिला तो क्या बनाता है? ऐ बनाता है। अच्छा, तो मतलब यहाँ क्या दोनों के स्थान पर आदेश वर्ण क्या हो जाएगा? ऐ हो जाएगा। अब इसको ऐसे उतार लो भैया, ना यहाँ वम शेष बचा, क्या बचा शेष? वम बचा। कुछ नहीं करना है, इनको आपस में जोड़ लेना है। मैंने अंतिम जो स्टेप होता है संधि में, संधि में संधान करना होता है, जोड़ना होता है। अब इन सारे वर्णों को आपस में भैया तोड़ मरोड़ के किसी तरह जोड़ जाड़ ले, लगाओ बढ़िया फेविक्विक का जोड़। आय आएगा ना के साथ तो क्या बन जाएगा? ये आय की मात्रा बन जाएगी नए, वम जोड़ दो क्या बन गया? नए वम। समझ में आया? अब कोई पूछे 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 तो क्या बताना है? नैवम में कौन सी संधि है? वृद्धि संधि है। समझ में आया? किस सूत्र से संधि हुई है नैवम पद में? तो कहोगे वृद्धि रेची सूत्र से यहाँ पर वृद्धि संधि हुई है। कोई समस्या, कोई दिक्कत, कुछ इधर उधर कुछ अपच तो नहीं हो रही है? अगर बाउंस होगा बता देना भैया, है ना जी। जैसे एक और लिखो, बहुत बढ़िया सा उदाहरण, देवधन ऐश्वर्यम। लिखो लिखो लिखो, क्या लिखो?
देव धन ऐश्वर्यम, क्या? देवधन ऐश्वर्यम। ए रेफ लगा है भैया ऊपर, है ना जी? देवधन ऐश्वर्यम लिखा है अस्तु। अभी देवधन और ऐश्वर्यम को क्या करना है हमको? देवधन ऐश्वर्यम को, हाँ, अब इस देवधन ऐश्वर्यम को चलो उसमें पूर्वर्ण ढूंढो। अब देव शब्द है, आप इसको लिख कैसे आप ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? देव और आ बाहर निकल गया स्वर आपका, इधर अय हो गया, स्वरियम बचा अस्तु। अब क्या करोगे इसके बाद? जब हमको पूर्वर्ण मिल गया, परवर्ण मिल गया, तब क्या करते हो? दोनों के स्थान पर कोई संधि वर्ण प्राप्त होगा। और आप ये तो देखे ही हैं, अब क्या देखे हैं? यही तो देखे हैं कि जब आया, जब आया आ से क्या मिले, ये इनका मिलन अय के साथ हो तो क्या प्राप्त होता है? अय प्राप्त होता है। इसका मतलब हमको यहाँ पे संधि वर्ण क्या प्राप्त होगा? यहाँ पर अय प्राप्त होगा, ये वाला, है ना जी। अब यहाँ क्या लिखा है? देव बचा, यहाँ स्वरियम जो बचा है, क्या करना है इनको आपस में जोड़ देना है, मिला देना है। आए आ, आएगा हुआ के पास, कहेगा भाई साहब हमको क्या करो, आय की मात्रा लगा लो, ये क्या करेगा, लगा लिया भाई। अब यहाँ स्वरियम जोड़ दो, देवैश्वर्यम, क्या बन जाएगा भैया? बोले बोले बोलो जल्दी बोलो बोलिए, दैश्वर्यम, क्या बन गया भैया? दैश्वर्यम। ठीक है जी, एनी समस्या? दैश्वर्य में संधि कौन सी है? तो कहोगे वृद्धि संधि है। किस सूत्र से वृद्धि संधि हुई है? तब क्या बताओगे इसमें? तब बताओगे आप भैया इसमें जो संधि हुई है वृद्धि रेचि सूत्र से हुई है। किस सूत्र से हुई है? वृद्धि रेचि सूत्र से हुई है। कोई समस्या तो नहीं है भैया, है ना जी। आगे देख लो, जैसे मत धन ऐक्यम, क्या बोलोगे? मत धन ऐक्यम, क्या बताओगे? मत धन, मत, मत आपका, बोले तो बोले तो क्या, बोले तो मत, मत धन ऐक्यम, जब आप मतैक्य हो जाते हैं, ए, जो और जब तक मतैक्य नहीं होगी तब तक रोज लड़ाई झगड़ा होगी घर में भैया। जितने लोग देख रहे हो, समझ रहे हो, अपने मत को एक रखा करो, नहीं आप कुछ और बताओगे वो कुछ और बताएंगे तब दिक्कत हो जाएगी, है नहीं तो अपने मत को मतैक्य रखो हमेशा अपने जीवन में, अपने पूरे इस जीवन में भैया, जो आप दैनिक जीवन को जीते हो, समझते हो, जानते हो, इसे मतैक्य रहा करो, नहीं तो आपका मत कुछ और, उनका मत और कुछ और, तो ये मतैक्य की समस्या आ जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। इसलिए ये जो मतैक्य है, अब इसमें अपने मतैक्यता में देखो भैया, यहाँ क्या बचा? का बचा? अब हमको का पता बचा, देखो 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 का बचा, हम बता रहे हैं कुछ नहीं। यहाँ पर ता हलंत हो गया, क्या हो गया? ता हलंत हो गया, आ बाहर आ गया, यहाँ अय है, यहाँ क्यम बचा शेष, क्या बचा? क्यम बचा, कुछ नहीं करना है, पूर्वर्ण परवर्ण मिल गया, दोनों के स्थान पर अय आदेश कर दो, यहाँ मत शेष बचा ही है, है ना जी। यहाँ क्यम हो गया। अंतिम में जब ऐसे हमको पूर्वर्ण परवर्ण संधिवर्ण तीन के तीनों वर्ण मिल जाते हैं तो हमको संधान कर देना होता है, जोड़ देना देना होता है। आय आएगा ता के पास मतय हो जाएगा, आगे क्यम जोड़ो मतय क्यम, मतैक्यम क्या बन गया भैया? मतैक्यम में संधि कौन सी? वृद्धि संधि। किस सूत्र से वृद्धि संधि है? तब क्या बताओगे? वृद्धि रेची सूत्र से है। समझ में आया कि नहीं आया? कोई दिक्कत कोई समस्या अगर हो तो बता दो, नहीं तो अगला उदाहरण देखो। जैसे आप कहते हो क्या वन धन औषधि, क्या कहते हो भैया? वन धन औषधि, क्या बोलते हो? बोलो बोलो बोलो, मुंह को खोलो, कुछ तो बोलो। वन धन औषधि, अस्तु वन धन औषधि है माना वन धन औषधि है। और जब वन धन औषधि में आपको देखना हो कि कौन सी संधि है तो कैसे पहचानोगे या इसका संधित पद क्या होगा, कुछ नहीं करना है, पूर्व वर्ण ढूंढ लो फिर से पुनः एक बारम। क्या करोगे? वन में ये ना हलंत हो जाएगा तो आप बाहर भागेगा, आप बाहर भागेगा तो इधर औषधि का औ लिखो, इधर शधि बचा शेष। कैसे भैया? ये पूर्वर्ण हो गया, ये परवर्ण हो गया। तीसरी चीज क्या जाननी होती है तो संधिवर्ण जानना होता है, कुछ नहीं करना है। अवादेश तो दोनों के स्थान पर होता है, आ और औ जब आपस में मिलता है तो ये देखो, जल्दी से देखो, जल्दी से और देखो क्या बताया, आ या आ किससे मिलेगा? ओ से मिलेगा तो का बनाएगा? औ बनाता है ना जी। या यही आया आ औ से मिलता है तब भी क्या बनाता है? औ ही तो बनाता है। तो मतलब यहाँ पर संधिया आदेश वर्ण क्या प्राप्त होगा? औ प्राप्त हो जाएगा। एकदम भैया जिनको SANSKRIT बिल्कुल नहीं उनका एक एक चीज ऑपरेट करके बताऊंगा, पढ़ाऊंगा और आपको समझ में आना चाहिए, हम बता दे रहे हैं। और ना आए तो फिर से बार बार कह रहा हूं, ये EXAM COACH आपके लिए व्यवस्था दे रहा है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट व्यवस्था, तो पूरा लाभ उठाएं। अब फ्री का मतलब फ्री मत समझना, हमें पता है जब आप पैसा लगाते हो तो अहमियत ज्यादा समझते हो, लेकिन आपकी परीक्षा आपके बेहद करीब हो या ना, आप जो भी हो तैयारी अगर कर रहे हैं तो अच्छे से करें। फ्री का मिल रहा है या फ्री का आपको प्रोवाइड किया जा रहा है आप हमारे प्रिय छात्रों के लिए, तो ऐसा ना सोचें कि फ्री वाला है तो जैसे मन किया वैसे पढ़े ना पढ़े। भैया पढ़ो, मौका मिला है तो पढ़ लो। कोई आपको अच्छे से पढ़ाना चाह रहा है कि आपका कल्याण हो जाए तो कल्याण कीजिए, है ना जी। हवा में मत पढ़िएगा। यही चीजें चाहे पैसा देके पढ़ लो और यही चीजें चाहे फ्री में पढ़ लो, आपके ऊपर है भैया, है ना जी। तो यहाँ क्या है, आओ, यहाँ क्या है, और यहाँ ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको फ्री का पढ़ाया जा रहा है तो कोई आपसे गैर जिम्मेदाराना व्यवहार किया जा रहा है, बिल्कुल नहीं भाई साहब। यही इससे जितना किसी को पेड बैच में वैसे पढ़ाया जाता है उससे दुगना ऊर्जा के साथ आपको यहाँ फ्री में पढ़ाया जाता है। कोई आप अगर आपको कोई समस्या होती है तो कमेंट बॉक्स सदैव खाली रहता है, आप अपने विचार अपने जो सुझाव हो आप कमेंट बॉक्स में सदैव लिख के भेज दिया कीजिए भाई साहब, कोई समस्या नहीं होने पाएगी, इसके तो मैं गारंटी लेता हूं वस्तु। हाँ जी, तो आओ लौट आओ, चलते हैं औषधि की ओर। यहाँ क्या बचा भैया? शदी शेष बचा है। अस्तु, क्या करोगे अब जब इतने पूर्वर्ण मिल जाए, परवर्ण संधिवर्ण मिल जाए तो क्या करते हैं? जोड़ देते हैं भैया, मिला देते हैं। जोड़ा आ आओ आएगा ना के पास तो बन जाएगा क्या? वनौ बन जाएगा। क्या बन जाएगा? वनौ। अब इधर श्या है तो शदी जोड़ दो, क्या बन गया? वनौषधि। वनौषधि में कौन सी संधि है? कहोगे वृद्धि संधि है। किस सूत्र से वृद्धि संधि है? तो क्या कहोगे? कहोगे कि किस सूत्र से भैया? कहोगे वृद्धि रेची से है। किससी है? किससे है? वृद्धि रेची से है। एक अगला उदाहरण देख लो फटाफट, है ना जी। हाँ, औषधि हो गई है तो वनौकसः लिख लो भैया। वनधन, क्या? वनधन ओकसः। छापो छापो छापो, उतारो। उदाहरण जो लिखा जा रहा है, जो बताया जा रहा है, लगभग यही आता है। एक आध उदाहरण कम बताए तो गुस्साइएगा नहीं। वन धन ओकसः, यहाँ पर आदिवर्ण आ है, परवर्ण ओ है, और और ओ मिलता है तो औ बनाता है, ये तो आप जानते ही हैं। यहाँ शेष क्या बचा है? यहाँ वन बचा है, यहाँ कसह बचा है। अब क्या कर लोगे आप? यही तो करोगे। ये औ आएगा ना के पास बन जाएगा क्या? वनौ बन जाएगा। ठीक है, आगे कसह लगा दो, वनौ कसह बन गया। ठीक है जी, वनौ कसह में कौन सी संधि है? तो कहोगे वृद्धि संधि है। समझ में आया कौन सी संधि है? तो वृद्धि संधि है किस सूत्र से? तो वृद्धि रेची सूत्र से। ठीक है, आई बात समझ में? समझ में आया कि नहीं आया? बताओ जल्दी, बताओ बताओ बताओ, तो नहीं थी। और लिखो बढ़िया, पुष्प धन ओ कहा, क्या लिखना है? एक और उदाहरण लिख लो भैया, छाप लो नहीं गुस्सा जाओगे आप लोग। लिखो पुष्प क्या धन ओ कहा, क्या लिखना है? पुष्प धन ओ कहा, पुष्प धन ओ कहा लिखा है तो क्या करना है इसमें? बताओ बताओ। इसमें पूर्वर्ण क्या है? पूर्वर्ण आपको यहाँ पे आ प्राप्त होगा, यहाँ पे परवर्ण ओ प्राप्त होगा। अब जब आ के बाद ओ आता है तो किस संधि का नियम बनता है यहाँ पर? ऐसा किस संधि का नियम है आ के बाद ओ आता है किस संधि में? तो आप क्या कहोगे? वृद्धि संधि का नियम है कि आ के बाद ओ आ रहा है। और जब वृद्धि संधि का नियम है कि आ के बाद ओ आ रहा है, जब आ के बाद ओ आता है तुरंत आप जान जाओगे भैया आदेश वर्ण क्या होगा या संधि वर्ण क्या होगा? औ होगा। ठीक है जी। अब यहाँ बचा क्या है शेष? यहाँ आपका पुष्प शेष बचा है। क्या बचा है भैया? पुष्प शेष बचा है। यहाँ क्या बचा है? यहाँ केवल कह बचा है। क्यों? कि ओ तो चला गया औ को बनाने के चक्कर में। भैया वो बर्बाद हो गया। कौन? ओ जो था औ बनाने के चक्कर में अपना शहीद हो गया। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना होता। जब तीनों वर्ण हमको प्राप्त हो जाते हैं, कौन कौन से? पूर्वर्ण, परवर्ण और संधिवर्ण, तब आप क्या करते हो? कुछ करते नहीं हो भैया, इनको आपस में जोड़ देते हो, मिला देते हो, तो क्या बन जाएगा? पुष्पौ कहा। क्या बन जाएगा? पुष्पौ कहा। अब कभी पूछे कोई इस पुष्पौका में संधि कौन सी है, तो वृद्धि संधि है। और पुष्पौका के में किस सूत्र से वृद्धि संधि हुई है, तब क्या बता बताओगे आप? क्या बताओगे? बताओ बताओ बताओ। तब आप यही बताओगे भैया वृद्धि रेची सूत्र से हुआ है। समझ में आया? आई बात गई समझ में? जैसे पंचधन एते, ऐसी तरह का लिखा है पंचधन एते, क्या लिखा है भैया? क्या लिखा है? माना लिखा है पंचधन एते। क्या लिखा है जी? पंचधन एते एते एते। पंच, अरे हमारे पंचो देखते हुए बताओ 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 का बनेगा? अब बता दो बढ़िया का बनेगा, तो कहेंगे च में क्या है? ह्रस्व आ है, इधर ए है, और जब आ के बाद ए आए तो किस संधि का नियम बन रहा है? तब कहोगे यहाँ पे वृद्धि संधि का नियम बन रहा है। और जब वृद्धि संधि का नियम बन रहा है, आ के बाद ए आ रहा है, तो बोले तो अय आदेश हो जाएगा। अब अय आदेश हो गया, यहाँ पंच कैसा बचा है? पंच ऐसा बचा है, ठीक, यहाँ ते बचा है, जोड़ दो मिला दो का बन जाएगा भैया इसका? पंचैते। बोलो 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 पंचैते। क्या बन गया? पंचैते। पंचैते में कौन सी संधि है? पंचैते में आपकी वृद्धि संधि है। किस सूत्र से संधि है? तो वृद्धि रेची से है। कोई समस्या हो बताओ। अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा लिखा जाना समझा, इसमें कोई समस्या वृद्धि संधि में? देखो छोटा छोटा वीडियो आपके लिए है, बहुत प्यारा प्यारा नन्हा नन्हा नोटी नोटी वीडियो छोटा सा दे रहे हैं ताकि आप परेशान ना हो, बहुत लेंदी वीडियो ना हो। एक दिन में एक संधि को एकदम ऑपरेट कर डालें, एकदम अच्छे से समझ पाएं। इसलिए प्रयास रहता है कि आपको छोटी छोटी वीडियो में प्रोवाइड कराऊं। हमको क्या, हम चाहते तो एक में सब मिक्सअप पढ़ा देते तो आप भी बोर हो जाते। नहीं, आपकी व्यवस्था के लिए हम लोगों हम लोगों क्या, हम सबने ये सोचा है कि आपको छोटे छोटे छोटा छोटा वीडियो दें।
और डोज थोड़ा थोड़ा होगा तो आप उसको आत्मसात कर सकेंगे, और नहीं तो उठाए कि वाक बाहर फेंक देंगे भाई साहब। इसीलिए बस आज के लिए आपकी वृद्धि संधि, फिर अगले वीडियो में आपको नई संधि के साथ जोड़ेंगे। तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। नमस्कार, शुभम भूयात सर्वदा।